नमस्कार, Aaj Ki Baat में आपका स्वागत है। महाराष्ट्र में नॉमिनेशन के लिए सिर्फ 18 घंटे का वक्त बचा है, लेकिन अभी तक महाविकास आघाड़ी और महायुति दोनों अलायंसेज में सीटों का बंटवारा फाइनल नहीं हो पाया है। हालांकि आज बीजेपी और sharad pawar के एनसीपी ने अपने अपने उम्मीदवारों की लिस्ट जारी की, लेकिन अभी भी महाविकास आघाड़ी में 23 और महायुति में 28 सीटों पर बात अटकी हुई है। इस बीच आज एकनाथ शिंदे, अजीत पवार, पृथ्वीराज चव्हाण, अशोक चव्हाण की बेटी श्रीजया चव्हाण, राज ठाकरे के बेटे अमित ठाकरे, नवाब मलिक की बेटी सना मलिक, बाबा सिद्दीकी के बेटे जीशान सिद्दीकी, समाजवादी पार्टी के नेता अबू आजमी जैसे तमाम नेताओं ने अपने अपने नॉमिनेशन फाइल किए। अजीत पवार के खिलाफ sharad pawar अपने ग्रैंडसन योगेंद्र पवार का नॉमिनेशन कराने के लिए खुद पहुंचे, लेकिन अनिल देशमुख के बेटे सलिल देशमुख रोड शो के चक्कर में रिटर्निंग ऑफिसर के दफ्तर में लेट पहुंचे, इसलिए पर्चा नहीं भर पाए। इस दौरान बगावत की खबरें भी आने लगी। आज संभाजीनगर सेंट्रल सीट से uddhav thackeray की शिवसेना के उम्मीदवार किशन चंद तनवानी ने चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया। किशन चंद तनवानी एकनाथ शिंदे की शिवसेना को सपोर्ट करेंगे। इसी तरह टिकट न मिलने से नाराज एकनाथ शिंदे की पार्टी के नेता महेश गायकवाड़ ने कल्याण ईस्ट सीट से निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर पर्चा भर दिया। ये सीट बीजेपी के खाते में गई है। बोरीवली सीट पर टिकट के चक्कर में बीजेपी के नेताओं में नाराजगी है, इसकी खबर भी आई। यानी महाराष्ट्र की सियासत में चुनाव से पहले आज की रात कई बड़े खेल हो सकते हैं। इस बार महाराष्ट्र में बारामती, वर्ली, माहिम, अणुशक्ति नगर, बांद्रा ईस्ट, मुंब्रा और ठाणे की ऐसी बहुत सारी सीटें हैं जिन पर मुकाबला परिवार के लोगों के बीच है, पुराने साथियों के बीच है। इन सीटों के समीकरणों पर चर्चा करेंगे। मैं आपको बताऊंगा कि अजीत पवार ने आज अपनी किस गलती पर माफी मांगी, एकनाथ शिंदे ने आनंद दिघे की विरासत पर कैसे दावा ठोका, वर्ली और माहिम सीट पर ठाकरे परिवार के लिए नाक की लड़ाई क्यों बन गई। शुरुआत करते हैं बारामती की सीट से, जो इस बार सबसे हॉट सीट बन गई है। बारामती असेंबली सीट पर sharad pawar का परिवार आमने सामने है। महायुति की तरफ से sharad pawar के भतीजे अजीत पवार हैं और महाविकास आघाड़ी की तरफ से sharad pawar के ग्रैंडसन और अजीत पवार के भतीजे योगेंद्र पवार हैं। आज दोनों ने नॉमिनेशन फाइल किए। इस सीट पर अजीत पवार 1991 से 33 साल से लगातार विधायक हैं। वो 7 बार चुनाव जीत चुके हैं, लेकिन पहली बार sharad pawar से अलग होकर अलग पार्टी बनाकर चुनाव के मैदान में है। आज अजीत पवार पूरे दल बल के साथ पर्चा भरने पहुंचे। इस मौके पर उनकी एनसीपी के सभी बड़े नेता मौजूद थे। नॉमिनेशन से पहले अजीत पवार ने रोड शो किया। चूंकि sharad pawar ने इस बार अजीत पवार के सामने उनके भतीजे युगेंद्र पवार को उतारा है, इसलिए बारामती सीट पर चुनाव बहुत इंटरेस्टिंग हो गया है। और अजीत पवार भी इस बात को मानते हैं, लेकिन इसके लिए वो जिम्मेदार sharad pawar को ठहरा रहे हैं। नॉमिनेशन के बाद हुई पब्लिक मीटिंग में अजीत पवार ने कहा, घर के झगड़े चार दीवारी के बीच सुलझने चाहिए और ये जिम्मेदारी घर के बड़े बुजुर्गों की होती है। अजीत पवार ने कहा, उन्होंने जो गलती लोकसभा चुनाव में सुप्रिया सुले के खिलाफ अपनी वाइफ को मैदान में उतारकर की थी, वही गलती इस बार sharad pawar ने युगेंद्र पवार को उतारकर की है। अजीत पवार ने कहा, लोकसभा चुनाव में उन्हें गलती की सजा मिली थी, अब विधानसभा चुनाव में बारामती की जनता sharad pawar को सजा देगी।
हर एक को खड़ा रहने का अधिकार रहता है। हम जब भी मेरे खिलाफ जो भी कैंडिडेट आया वो कैंडिडेट स्ट्रांग है ऐसा समझ कर ही मेरे कार्यकर्ताओं ने, मैंने खुद, मेरे परिवार ने, सबने उसका प्रचार किया है। इस दफा भी बारामतीकर बहुत अच्छे वोटों से मुझे जीत, जिताएंगे ऐसा मुझे भरोसा है। ठीक है, उनका अधिकार है, मुझे उसके बारे में कोई भी कमेंट्स करनी नहीं। उन्होंने ऐसा नहीं करना चाहिए था। मैंने सुप्रिया के खिलाफ मेरे पत्नी को खड़ा किया, वो मेरी भूल थी। ये भूल वापिस इन्होंने नहीं करनी चाहिए थी, लेकिन की है। आखिर वोटर उसका, उसके बारे में डिसीजन लेंगे।
अजीत पवार का पूरा परिवार चुनाव के कैंपेन में लग गया है। बेटा पार्थ पवार और वाइफ सुनेत्रा पवार दोनों ने कहा, बारामती सीट अजीत पवार का किला है, यहां उन्हें कोई नहीं हरा सकता। पार्थ ने कहा, लोकसभा चुनाव की बात अलग थी, सुप्रिया सुले का सिंपैथी वोट था, लेकिन असेंबली इलेक्शन में ऐसा नहीं होगा।
पूरा काम 30 साल तो दादा ने किया है, पूरा डेवलपमेंट दादा ने किया है। पहले नेता थे इधर, जो 90 के पहले जो डेवलपमेंट हुआ था लोगों ने देखा है, 90 के बाद जो डेवलपमेंट हुआ है सब लोगों ने देखा है। तो इट्स बट ऑब्वियस कि लोग दादा को ही चुनेंगे। पहला लोकसभा में जो हुआ था वो भावनिक मुद्दा था, तो इसलिए उनको एक फायदा हुआ था, पर इस बार वैसे नहीं रहेगा। अभी प्रैक्टिकलिटी पे लोग चल रहे हैं। उनको क्या लगता है कि जो सिंपैथी मिली लोकसभा में वो कंटिन्यू रहेंगी, पर वैसे नहीं रहता। लोकसभा का अलग था, पॉलिटिक्स, विधानसभा का अलग है। लोग बोल रहे थे कि ठीक है, लोकसभा के लिए हम पवार साहब को देंगे, विधानसभा को हम दादा को देंगे। दादा का बाली किला है, दा, दादा को ही पसंद करते हैं लोग। अनफॉर्चुनेटली हम नेगेटिव प्रचार नहीं करते, मीडिया में जाके किसी को नहीं बोलते कि बोलो कि तुतारी के अगेंस्ट वेव है। हम एकदम प्योर राजकारण करते हैं और इसलिए जो मैसेज गया है पब्लिक में कि वेव उनकी तरफ है, वैसे कुछ नहीं है।
लेकिन चाचा sharad pawar ने कहा वो सुनिश्चित करेंगे कि बारामती से इस बार उनके पोते युगेंद्र पवार ही चुनकर विधानसभा में पहुंचे। युगेंद्र पवार पहली बार चुनाव लड़ रहे हैं, मुकाबला चाचा से है, इसलिए sharad pawar ने पूरी ताकत लगा दी है। पर्चा भरने के बाद युगेंद्र पवार ने अजीत पवार को लेकर कुछ नहीं कहा। उन्होंने कहा sharad pawar उनके गुरु हैं, मार्गदर्शक हैं और वो उनके ही बताए रास्ते पर चलने की कोशिश करेंगे। युगेंद्र ने कहा भले ही ये चुनाव उनका पहला चुनाव है, लेकिन वो लंबे समय से बारामती के लिए काम करते रहे हैं और sharad pawar उनके साथ हैं, इसलिए बारामती की जनता का आशीर्वाद उन्हें जरूर मिलेगा।
वाटतंय आणि पहिलीच निवडणूक जरी असली तरी समाजकारणात आता बऱ्याच वर्षापासून आम्ही काम करत आलोय.
ये भले ही मेरा पहला चुनाव है, लेकिन मैं कई वर्षों से सामाजिक काम से जुड़ा हूं।
आठ दहा वर्ष झाली आपण सामाजिक कामं करत आलोय आणि माझी पहिली निवडणूक जरी असली तरी पवार साहेब माझ्या पाठीशी आहेत, त्यांचा आशीर्वाद आणि पवार साहेबांनी ही परंपरा पन्नास साठ वर्षापासून म्हणजे जेव्हा सदुसष्ट साला सालीपासून त्यांनी ते परंपरा तिथं सुरू केली आणि आमचं कुटुंब हे फॉलो करतं, फॉलो करत आले.
ये मेरा पहला चुनाव है। sharad pawar का आशीर्वाद मेरे साथ है, इसलिए मुझे पूरा विश्वास है कि हम कामयाब होंगे। बारामती के लोगों ने पवार साहब को 27 साल की उम्र में चुना था। मैं भी उनसे ऐसी ही उम्मीद कर रहा हूं। वो मुझे भी पहली बार चुनाव में जिताएं। पवार साहब ने जैसा अच्छा काम किया है, वैसा ही मैं भी करूंगा।
सुप्रिया सुले भी नॉमिनेशन भरवाने आई थी। उन्होंने कहा कि ये परिवार की नहीं, विचारधारा की लड़ाई है, लेकिन सच्चाई यह है कि झगड़ा तो परिवार का है और टक्कर कांटे की है, क्योंकि अजीत पवार 33 साल से इस सीट पर जीत रहे हैं। बारामती में एनसीपी का जो काडर है वो अजीत दादा ने तैयार किया है। इस बार बीजेपी और एकनाथ शिंदे की शिवसेना का सपोर्ट भी उन्हें मिल रहा है, इसलिए अजीत पवार कॉन्फिडेंट है। लेकिन अजीत पवार अच्छी तरह जानते हैं कि sharad pawar 1965 से 59 साल से बारामती में राजनीति कर रहे हैं। वो यहाँ के चप्पे चप्पे को जानते हैं। वो बुजुर्ग जरूर हैं, लेकिन सियासत में उनके उस्ताद हैं। वो लोकसभा चुनाव में ये साबित भी कर चुके हैं और विधानसभा चुनाव में युगेंद्र पवार की उम्मीदवारी sharad pawar की चुनावी शतरंज की पहली चाल है। आगे sharad pawar क्या गुल खिलाएंगे ये कोई नहीं बता सकता। बारामती का नतीजा अजीत पवार के पॉलिटिकल करियर के लिए गेम चेंजर साबित होगा और sharad pawar के लिए बारामती प्रतिष्ठा का प्रश्न है। बारामती के फैसले से तय होगा कि असली एनसीपी किसकी है, बारामती का असली दादा कौन है।
बारामती की तरह महाविकास आघाड़ी ने ठाणे में एकनाथ शिंदे को घेरने की कोशिश की है। आज ठाणे की कोपरी पाचपाखड़ी सीट पर एकनाथ शिंदे ने नॉमिनेशन फाइल किया। इस सीट पर uddhav thackeray की शिवसेना ने एकनाथ शिंदे के राजनीतिक गुरु आनंद दीघे के भतीजे केदार दीघे को मैदान में उतारा है। हालांकि आज एकनाथ शिंदे ने दावा किया, सिर्फ नाम से कुछ नहीं होता, जनता काम देखती है। उन्होंने आनंद दीघे के विचार को आगे बढ़ाया है, इसलिए ठाणे की जनता उद्धव को जवाब देगी। आज पर्चा भरने से पहले शिंदे ने आनंद आश्रम जाकर आनंद दीघे को श्रद्धांजलि दी और इसके बाद ठाणे में रोड शो करके अपनी ताकत दिखाई। एकनाथ शिंदे एक बड़े से रथ पर सवार होकर पूरे इलाके में घूमे। उनके साथ पार्टी के हजारों कार्यकर्ता थे। इस जुलूस में शिंदे के साथ deputy chief minister Devendra Fadnavis और केंद्रीय मंत्री रामदास अठावले भी मौजूद थे। एकनाथ शिंदे ने कहा, ठाणे में जुटी भीड़ बता रही है कि जनता किसके साथ है।
ये सिर्फ भीड़ नहीं है, ये प्रेम है और ये प्रेम से सब लोग आए। इन्होंने मुझे 4 बार 20 साल विधायक बनाया और इसलिए मैं मुख्यमंत्री पद, अ, पा रहा, मुख्यमंत्री बन गया। इसलिए जो प्रेम पिछले 30-40 सालों से है वो और बढ़ते जा रहा है और निश्चित रूप से ये बहुत ही मेरे लिए, अभी सब लोग एकनाथ शिंदे बन गए, सब लोग को लगता है ये हमारा चुनाव है। ये फर्क है कि चुनाव में ये मेरी जनता ही उतर गई है। मेरी लाडली बहनों ने चुनाव हाथ में लिया है, मेरे लाडले भाइयों ने चुनाव हाथ में लिया है, यहाँ के आम जनता ने चुनाव हाथ में लिया है। खुद ही एकनाथ शिंदे बनकर प्रचार कर रहे हैं। ठाणे उनका गढ़ जो लोकसभा में, अ, पूरी तरह ध्वस्त हो गया है। एक सामान्य कार्यकर्ता नरेश मस्के इस ठाणे लोकसभा में चुनाव क्षेत्र का खासदार बन गया है। ये जनता ने दिखा दिया है।
आपके खिलाफ केदार दीघे को उतारा गया है। उनका कहना है कि सही वारिस जो है दीघे साहब के केदार दीघे ही हैं।
वो जनता उनको बताएगी।
एकनाथ शिंदे को जवाब दिया संजय राउत ने। संजय राउत ने कहा, एक मुख्यमंत्री को चुनाव जीतने के लिए अपनी ताकत दिखानी पड़ रही है, रोड शो करना पड़ रहा है, इसका मतलब साफ है उन्हें डर लग रहा है। संजय राउत ने कहा कि आनंद दिघे की विरासत उनके भतीजे की है और ठाणे की जनता इस बार केदार दिघे को ही जिताएगी।
मुख्यमंत्री को शक्ति प्रदर्शन की जरूरत पड़ती है उनके चुनाव क्षेत्र में। मुख्यमंत्री जो है राज्य के, उनको शक्ति प्रदर्शन दिखाने की जरूरत पड़ती है, ये सबसे बड़ी बात है। केदार दिघे एक सामान्य हमारा कार्यकर्ता है, आनंद दिघे साहब के वारिस है, वंश है।
तो उनको शक्ति प्रदर्शन करने की जरूरत नहीं है। आनंद के साहब ने आनंद के साहब ने कभी इस प्रकार का प्रदर्शन नहीं किया था। वो सादगी से हम काम करेंगे।
लेकिन देवेंद्र फडणवीस ने जवाब दिया, कहा सिर्फ खून का रिश्ता होने से कोई वारिस नहीं बन जाता। वारिस वो होता है जो विचार को लेकर आगे जाता है और आनंद दिघे के विचार को आगे ले जाने का काम एकनाथ शिंदे ने किया है।
केवळ रक्ताच्या नात्याने
सिर्फ खून के रिश्ते से कोई वारिस नहीं बन जाता। वारिस विचारों और कामों से। धर्मवीर आनंद दीघे के असली वारिस एकनाथ शिंदे ही हैं।
धर्मवीर आनंद दिघे यांचा।
कोपरी पाचपाखाड़ी सीट पर एकनाथ शिंदे 2009 से लगातार जीत रहे हैं। तीन चुनाव में उनकी जीत का अंतर हर बार बढ़ता गया है। पिछले चुनाव में उन्हें पैंसठ परसेंट से ज्यादा वोट मिले थे। ठाणे एकनाथ शिंदे का गढ़ है। जब वो शिवसेना से अलग हुए थे तो ठाणे महानगर पालिका को जो ज्यादातर पार्षद चुनकर आए थे वो उनके साथ आ गए। कुछ लोग कह सकते हैं कि शिवसेना को तोड़ने के बाद ये एकनाथ शिंदे का पहला चुनाव है, लेकिन ये बात ध्यान रखनी पड़ेगी कि इस दौरान लोकसभा का चुनाव हो चुका है और ठाणे में एकनाथ शिंदे की पार्टी के नरेश म्हस्के ने चुनाव जीता। उस वक्त भी आनंद दिघे की विरासत को उद्धव ने मुद्दा बनाया था, लेकिन इस इम्तिहान में शिंदे अव्वल दर्जे से पास हुए। इसलिए असेंबली इलेक्शन में केदार दिघे एकनाथ शिंदे के सामने कड़ी चुनौती पेश कर पाएंगे, ये मुश्किल लगता है। इस बार मुंबई की माहिम सीट पर भी मुकाबला इंटरेस्टिंग होगा। इस सीट पर राज ठाकरे के बेटे अमित ठाकरे पहली बार चुनाव लड़ रहे हैं। इस सीट पर एकनाथ शिंदे की शिवसेना ने सिटिंग एमएलए सदा सरवणकर को टिकट दिया है, लेकिन उन्होंने फिलहाल पर्चा नहीं भरा है। क्योंकि महायुति ने अमित ठाकरे के खिलाफ उम्मीदवार न उतारने का फैसला किया है, इसलिए इस बात की पूरी संभावना है कि सदा सरवणकर नॉमिनेशन न करें। लेकिन राज ठाकरे के बेटे के खिलाफ uddhav thackeray ने महेश सावंत को टिकट दिया है। हालांकि आज नॉमिनेशन फाइल करने के बाद अमित ठाकरे ने कहा उन्हें इस बात की चिंता नहीं है कि उनके सामने कौन है। उनके पिता राज ठाकरे ने उन पर भरोसा किया है और वो उस भरोसे पर खरा उतरना चाहते हैं।
बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है। I am very happy that my father has trusted me to do this job. लोगों का बहुत uh, प्रतिसाद मिल रहा है, इसलिए बहुत खुश हूँ मैं।
सदा सरवणकर जी को कहा जा रहा है कि वो नामांकन वापस ले आपका।
नहीं, मुझे नहीं मालूम। मैं अपने पैशन और डेडिकेशन के साथ काम करता रहूँगा, इसलिए मुझे उनका नहीं मालूम।
आदित्य ठाकरे जी ने आपको शुभकामनाएं दे दिया है, वो भी चुनाव लड़ रहे हैं, क्या कहना है?
तो उनको नहीं, उनको भी बहुत बहुत शुभकामनाएं।
अमित ठाकरे वर्ली से चुनाव लड़ रहे uddhav thackeray के बेटे और अपने कजन आदित्य ठाकरे को भी शुभकामनाएं देने के लिए सामने आए। लेकिन राज ठाकरे का परिवार इस बात से नाराज है कि उद्धव ने अपने भतीजे के खिलाफ कैंडिडेट उतारा है। असल में आदित्य ठाकरे जब 2019 में चुनाव लड़े तो राज ठाकरे ने वर्ली सीट से उम्मीदवार नहीं उतारा था, लेकिन उद्धव ने ऐसा नहीं किया। इसलिए अमित ठाकरे का पर्चा भरवाने के बाद राज ठाकरे की पत्नी शर्मिला ठाकरे ने कहा, ये उनका संस्कार है कि उन्होंने आदित्य को वॉकओवर दिया था। अब उद्धव ने उस परंपरा को नहीं निभाया तो एमएनएस ने भी इस बार वर्ली से आदित्य के खिलाफ उम्मीदवार उतार दिया है।
मुझे ऐसे लगता है कि लड़ाई लड़कर जीतनी चाहिए, तो मुझे मेरे बच्चे के ऊपर और सब वोटर्स के ऊपर बहुत कॉन्फिडेंस है और लोगों को भी नया चेहरा चाहिए अभी।
बार बार सवाल यही उठ रहा है कि जब आदित्य ठाकरे पहली बार चुनाव लड़ रहे थे वर्ली से, तब आप लोगों ने कैंडिडेट नहीं दिया था, लेकिन ठीक वैसा अब हो नहीं रहा है माहिम में, इनके सामने कैंडिडेट है शिवसेना।
हम जब भी कुछ, हम जब भी कुछ करते हैं तो भी कभी भी सामने से रेसिप्रोकेशन की अप-, अपेक्षा नहीं करते, हम अपने दिल से करते हैं। हमने कर दिया, हम भूल गए।
आ, आदित्य भी वर्ली से चुनाव लड़ रहे हैं, आप लोगों की तरफ से शुभेच्छा है या आप लोगों ने तो कैंडिडेट दिया है इस बार?
शुभेच्छा तो है ना, शुभेच्छा सबको है, लेकिन शुभेच्छा मेरे भी कैंडिडेट को है। मुझे ऐसा लगता है कि वर्ली के इश्यूज अभी तक सॉल्व नहीं हुए, जैसे बीडीडी चावल है, कोलीवाड़ा है, पुलिस वसाहत है, तो अगर वो 5 साल में उन्होंने नहीं सॉल्व किया तो हमको भी न्याय देना चाहिए ना लोगों को।
राज ठाकरे ने बेटे के लिए सीट का चुनाव बहुत सोच समझकर किया है। माहिम वो सीट है जिस पर राज ठाकरे की पार्टी ने पहला चुनाव जीता था। 2009 में इस सीट पर एमएनएस के नितिन देसाई चुनाव जीते थे। उस वक्त कांग्रेस के सदा सरवणकर दूसरे नंबर पर रहे थे। इसके बाद सदा सरवणकर ने शिवसेना ज्वाइन कर ली, लगातार दो चुनाव जीते, लेकिन एमएनएस का उम्मीदवार दोनों बार दूसरे नंबर पर रहा। इसलिए अगर महायुति अमित ठाकरे के खिलाफ उम्मीदवार नहीं उतारती, सदा सरवणकर पर्चा नहीं भरते, तो अमित ठाकरे के लिए राह आसान हो जाएगी। लेकिन आदित्य ठाकरे के लिए इस बार वर्ली में मुकाबला मुश्किल होगा। राज ठाकरे ने इस बार आदित्य ठाकरे के सामने वर्ली में संदीप देशपांडे को उतारा है। संदीप देशपांडे पिछली बार माहिम से लड़े थे, दूसरे नंबर पर रहे थे। इसके अलावा एकनाथ शिंदे की शिवसेना ने आदित्य के खिलाफ राज्यसभा सांसद मिलिंद देवड़ा को टिकट देकर मुकाबले को ट्रायंगुलर कर दिया है। असल में Worli assembly seat south Mumbai Lok Sabha seat के अंतर्गत आती है और मिलिंद देवड़ा साउथ मुंबई से 3 बार सांसद रह चुके हैं। इससे पहले उनके पिता मुरली देवड़ा भी इस सीट से 4 बार चुनाव जीते थे। वो इस इलाके में बहुत लोकप्रिय थे। इसलिए एकनाथ शिंदे ने मिलिंद देवड़ा को मैदान में उतारकर आदित्य की राह मुश्किल कर दी।
वर्ली सीट शिवसेना का गढ़ रही है। 1990 के बाद इस सीट पर सिर्फ एक बार 2009 में sharad pawar की एनसीपी इस सीट पर जीती, बाकी सारे इलेक्शन शिवसेना ने जीते हैं। लेकिन पिछले तीन चुनाव में एमएनएस इस सीट पर तीसरे नंबर पर रही, इसलिए राज ठाकरे इस बार आदित्य का खेल बिगाड़ सकते हैं। इसी तरह के समीकरण वर्ली के पास वाली सीट बांद्रा ईस्ट में है। आज बांद्रा ईस्ट से बाबा सिद्दीकी के बेटे जीशान सिद्दीकी ने अजीत पवार की एनसीपी के उम्मीदवार के तौर पर नॉमिनेशन फाइल किया। जीशान इसी सीट से सिटिंग एमएलए हैं, लेकिन वो पिछला चुनाव कांग्रेस के टिकट पर जीते थे। बांद्रा ईस्ट में जीशान सिद्दीकी का मुकाबला वरुण सरदेसाई से है। वरुण उद्धव की शिवसेना से उम्मीदवार हैं और वो आदित्य ठाकरे के रिश्तेदार हैं, कजन हैं। आज वरुण सरदेसाई के नॉमिनेशन के वक्त उद्धव के बेटे तेजस ठाकरे भी मौजूद थे। बांद्रा इस सीट पर नॉमिनेशन के बाद जीशान सिद्दीकी ने कहा, पिता के जाने के बाद ये उनका पहला चुनाव है। मुश्किल वक्त में अजीत पवार ने उनका साथ दिया। उन्हें भरोसा है बांद्रा ईस्ट की जनता भी उन्हें जरूर जिताएगी।
जिन समय में प्रफुल्ल पटेल जी, अजीत पवार जी, अजीत पवार जी, प्रफुल्ल पटेल जी, सुनील तटकरे जी ने एक भरोसा दिखाया है मुझे, मैं उनका आभारी हूँ और राष्ट्रवादी पार्टी से लड़ने जा रहा हूँ और पूरी जनता मेरे साथ है, जनता जिताने वाली है और आप जनता के सैलाब से आपको दिख रहा है। पप्पा ने मुझे यही सिखाया है कि कोई भी लड़ाई अधूरी नहीं रखनी चाहिए और उनका जो लड़ाई थी गोर गरीबों के लिए, उनके घरों के लिए, वो लड़ाई मैं लड़ूंगा। मेरी परिवार मेरे साथ है, मेरी बहन मेरे साथ है, मेरी माँ के मेरे आशीर्वाद और दुआ लिए है और मेरे पिताजी भी मेरे दिल में है। हमेशा की तरह मैं उनको देखता हूँ और उनसे गाइडेंस लेता रहूँगा और वो ही मुझे गाइड करेंगे और जनता के पास हम विकास के साथ जाएंगे। जनता ने हमारा बलिदान देखा है और मुझे यकीन है कि ज़्यादा से ज़्यादा वोटों को रिकॉर्ड ब्रेकिंग विक्ट्री जनता वारली पूर्व की दिखाएगी।
बांद्रा इस सीट की पहचान दो बातों से है। पहली तो ये कि एक मुस्लिम बहुल सीट है। दूसरी, इस इलाके में फिल्म इंडस्ट्री के बड़े-बड़े सुपरस्टार रहते हैं। बांद्रा में बाबा सिद्दीकी का जबरदस्त असर था, वो इस इलाके में बहुत लोकप्रिय थे और जिस तरह से उनकी हत्या हुई उसकी वजह से लोगों की सिंपैथी जीशान सिद्दीकी के साथ है। चुनाव में इसका फायदा उन्हें मिलेगा। अजीत पवार की एनसीपी से आज सना मलिक ने अणुशक्ति नगर से नॉमिनेशन फाइल किया। सना मलिक नवाब मलिक की बेटी हैं। अणुशक्ति नगर से नवाब मलिक सिटिंग एमएलए हैं। नवाब मलिक पिछले साल तक sharad pawar के सबसे करीबी लोगों में से थे, लेकिन अब वो अजीत पवार के साथ हैं। इसीलिए sharad pawar ने अणुशक्ति नगर से सना मलिक के खिलाफ फहाद अहमद को उतार दिया है। फहाद अहमद फिल्म एक्ट्रेस स्वरा भास्कर के हस्बैंड हैं। उन्होंने कल ही समाजवादी पार्टी छोड़कर sharad pawar की एनसीपी ज्वाइन की थी।
फहद अहमद ने कहा सना मलिक को टिकट इसलिए मिला क्योंकि वो नवाब मलिक की बेटी है। इस इल्जाम पर सना ने कहा उन्हें इस बात का गर्व है कि वो नवाब मलिक की बेटी है, लेकिन वो कई साल से अणुशक्ति नगर के लोगों के बीच रहकर काम करती रही हैं और उनकी अपनी पहचान भी है।
पिछले सात साल से मैं लगातार अणुशक्ति नगर में काम कर रही हूँ। हर विकास कार्य में पिताजी के साथ थी, उनके शॉर्ट एब्सेंस में भी मैंने लोगों के जुड़े ही रही और लोगों को भरोसा रहा। लोगों ने वो भरोसा नहीं तोड़ते हुए वो डेढ़ दो साल जो हम मैं अकेली काम करती थी, लोगों ने कंटिन्यू किया, उस पर अपने मसले मसाइल लेके आते थे, हम उस पर काम करते थे। आज आप गली गली में जाओगे या अणुशक्ति नगर के क्षेत्र में घूमोगे तो आपको सना मलिक कौन है उसको बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ की हर महिला, हर बच्चा जानता है कि सना मलिक क्या है। वो इसलिए नहीं जानता है कि वो नवाब मलिक की बेटी है, इसलिए जानता है कि पिछले सात साल से वो हर गली, हर पहाड़ में जा रही है, हर जगह देख रही है किधर क्या मसला है और लोगों के मसलों का हल कर रही है। तो हमें काम के आधार पे वोट मांगना है और काम के आधार पे हम वोट मांग के हमेशा जीतते आए हैं और आगे भी जीतेंगे।
सना मलिक के लिए नवाब मलिक ने अपनी अणुशक्ति नगर की सीट खाली तो कर दी। अब नवाब मलिक ने ऐलान किया है कि वो शिवाजी नगर मानखुर्द सीट से चुनाव लड़ेंगे। नवाब मलिक ने कहा वो कल नॉमिनेशन फाइल करेंगे। हालाँकि अजीत पवार ने अब तक नवाब मलिक को टिकट नहीं दिया है क्योंकि बीजेपी नवाब मलिक को टिकट देने के खिलाफ है, लेकिन मलिक अड़े हुए हैं। उन्होंने कहा कि मानखुर्द की जनता चाहती है कि वो चुनाव लड़ें। मलिक ने यह भी कहा वो किसी और पार्टी से चुनाव नहीं लड़ेंगे, वो अजीत पवार के साथ थे और अजीत पवार के साथ आगे भी रहेंगे।
कल मैं नामांकन दाखिल करूँगा शिवाजी नगर विधानसभा क्षेत्र से, मानपुर से, और कल नामांकन दाखिल करने के बाद दोनों जगह चुनाव प्रचार की शुरुआत हम करेंगे और दोनों सीटों पे हम जीतेंगे। जनता ने मुझ में विश्वास जताया है, जब जनता ने मुझे बुलाया है तो मुझे लगता है ये विश्वास मुझ पर लोगों ने जताया, हम जीतेंगे और पूरी ताकत से लड़के चुनाव को जीतेंगे। पवार साहब भी के साथ मैंने काम किया है, किसी भी राजनीतिक दल के नेता हैं उस सभी से मेरे संबंध अच्छे हैं, लेकिन अजीत पवार मेरे साथ कठिन समय में मेरे परिवार के साथ खड़े रहे, तो मेरा भी कर्तव्य बनता है कि जो आपके साथ खड़ा है उसके साथ खड़ा रहना। मैं पवार, अजीत पवार जी के साथ खड़ा हूँ।
शिवाजी नगर मानखुर्द सीट भी बड़ी इंटरेस्टिंग सीट है। यहां पर समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार अबू आजमी चुनाव लड़ रहे हैं। आज अबू आजमी ने अपना नॉमिनेशन फाइल कर दिया। अबू आजमी ने कहा नवाब मलिक को अजीत की पार्टी टिकट देगी या नहीं, वो इंडिपेंडेंट के तौर पर चुनाव लड़ेंगे। आजमी ने कहा असल में ये बीजेपी की स्ट्रेटेजी है, बीजेपी चाहती है कि नवाब मलिक मुसलमानों के वोट का बंटवारा कराएँ जिससे उनका उम्मीदवार जीत जाए, लेकिन वोटर समझदार है, ऐसा नहीं होगा।
नवाब मलिक साहब अजीत पवार साहब की पार्टी से लड़ते तो उनको वोट मिलता नहीं, तो ये नाटक रचा गया कि उनको टिकट ना दिया जाए और आज़ाद लड़ाया जाए तो कुछ वोट ज़्यादा काट सकते हैं। सिर्फ इसलिए लड़ाया जा रहा है कि वोट काटे, जीत नहीं सकते, वोट काट के बीजेपी को जिताएं। ये बात जनता को अच्छी तरह पता है कि वोटों को डिवीज़न से कौन चुन कर आने वाला है, तो जनता इसका फैसला खुद करेगी।
महाराष्ट्र के चुनाव में परिवार का खेल नागपुर में भी दिखाई दिया। नागपुर की काटोल असेंबली सीट पर sharad pawar अनिल देशमुख की जिद के आगे झुक गए। पहले इस सीट से अनिल देशमुख को sharad pawar ने टिकट दिया था, लेकिन अब उनके बेटे सलील देशमुख के नाम का ऐलान किया गया। सलील देशमुख को आज ही नॉमिनेशन फाइल करना था, लेकिन शक्ति प्रदर्शन के चक्कर में लेट हो गए। आज सलील देशमुख के नामांकन की पूरी तैयारियां कर ली गई थी। काटोल में सभा हुई, हजारों लोग जमा हुए, कई नेताओं ने भाषण दिए, इसके बाद रोड शो हुआ। लेकिन जब सलील देशमुख तहसील ऑफिस पहुंचे तो पता चला नॉमिनेशन फाइल करने का वक्त खत्म हो गया है, उनका फॉर्म एक्सेप्ट नहीं किया गया। अब सलील देशमुख कल 11 बजे नॉमिनेशन फाइल करेंगे। अनिल देशमुख अपने बेटे के कैंपेन में इमोशनल इश्यूज उठाने की कोशिश कर रहे हैं। आज उन्होंने कहा कि ईडी सीबीआई की कार्रवाई का असर उनके परिवार पर पड़ा, उनकी वाइफ को कैंसर हो गया और इसकी वजह सिर्फ बीजेपी है, इसलिए काटोल की जनता बीजेपी को सबक सिखाएगी।
त्याच्या काळजीमुळे
मुझे ईडी, सीबीआई ने इतना कष्ट दिया कि मेरी पत्नी आरती देशमुख को कैंसर हो गया। चौदह कीमो उन्होंने लिया है, ट्रीटमेंट चल रहा है। भारतीय जनता पार्टी की वजह से इन्हें कैंसर हुआ। ये हमारा पूरा परिवार भूला नहीं है, ये मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं।
ही गोष्ट विसरला नाही हे सुद्धा मी।
काटोल असेंबली सीट पर एनसीपी का स्ट्रांग होल्ड रहा है। अनिल देशमुख उन्नीस सौ पचानवे से लगातार इस सीट पर चुनाव जीतते रहे हैं। सिर्फ 2014 में वो एक बार बीजेपी से हारे थे। अनिल देशमुख अब अपने बेटे को विरासत सौंपना चाहते हैं। हालांकि sharad pawar चाहते थे कि इस बार अनिल देशमुख चुनाव लड़े, लेकिन अनिल देशमुख अड़ गए, इसलिए sharad pawar को झुकना पड़ा। हालांकि अब टिकटों के बंटवारे को लेकर नाराजगी भी सामने आने लगी है। आज कल्याण ईस्ट सीट पर एकनाथ शिंदे की शिवसेना के नेता महेश गायकवाड़ ने निर्दलीय के तौर पर पर्चा भर दिया। असल में कल्याण ईस्ट सीट महायुति में बीजेपी को मिली है। बीजेपी ने यहां से सिटिंग एमएलए गणपत गायकवाड़ की वाइफ सुलभा गायकवाड़ को टिकट दिया है। फरवरी में गणपत गायकवाड़ ने थाने के अंदर महेश गायकवाड़ पर गोली चलाई थी। गणपत इस वक्त जेल में है। चूंकि बीजेपी ने महेश गणपत की वाइफ को टिकट दिया, इसलिए महेश गायकवाड़ नाराज हैं। आज नॉमिनेशन के बाद महेश गायकवाड़ ने कहा, उन्होंने सिर्फ इतनी मांग की थी कि गणपत गायकवाड़ के परिवार की जगह किसी को भी इस सीट से टिकट दिया जाए, लेकिन उनकी बात नहीं सुनी गई, इसलिए वो निर्दलीय चुनाव लड़ने के लिए मजबूर है।
महायुति का धर्म की बात हमें सिखाना नहीं है, ऐसा मैं उनको कहता हूँ, क्योंकि उन्होंने जब माननीय श्रीकांत शिंदे साहब जब महायुति के उम्मीदवार खासदारकी को खड़े थे, तब इन्हों इन जो इन्होंने उम्मीदवारी दी है वो उम्मीदवार उस उबाठा के उम्मीदवार के साथ गला भेद कर रही थी, उनको हस्तांदोलन कर रही थी, उनका प्रचार कर रहे थे। तब महायुति ने वो सोचना चाहिए था। आज इस कल्याण पूर्व की जो दशा हुई, जो दुर्दशा हुई है, उसके बारे में सोचना चाहिए। मैंने पहले भी कहा था कि आप कोई भी उम्मीदवार दो, और जिसने भ्रष्टाचार किया है, यहाँ पे कोई भी विकास किया नहीं है, यहाँ पे या कल्याण पूर्व का शोषण किया, ऐसे व्यक्ति को आप उम्मीदवार न दे, किसी और को दे। हम लोग, हम लोग सब काम करते थे।
बगावत का झटका आज उद्धव को भी लगा। संभाजीनगर सेंट्रल सीट से uddhav thackeray की पार्टी के उम्मीदवार ने चुनाव मैदान से हटने का ऐलान कर दिया। संभाजी नगर सेंट्रल सीट से uddhav thackeray ने किशन चंद तनवानी को टिकट दिया था, लेकिन आज किशन चंद तनवानी ने एकनाथ शिंदे की शिवसेना के उम्मीदवार प्रदीप जायसवाल को सपोर्ट करने का ऐलान कर दिया। उन्होंने कहा प्रदीप जायसवाल उनके पुराने दोस्त हैं, वो नहीं चाहते कि हिंदू वोट बटे, एआईएमआईएम को इसका फायदा मिले, इसलिए वो अपना नाम वापस ले रहे हैं।
मैंने आज ऐलान किया है कि मध्य से मैं लड़ूंगा नहीं बोल के। उद्धव साहब ने मेरे को उम्मीदवारी जाहिर की। सात दिन से मैं पूरे शहर में घूम रहा हूँ, देख रहा हूँ। फिर 2014 जैसी मेरे को परिस्थिति दिख रही, 2014 की परिस्थिति फिर हो नहीं करके मैं इलेक्शन नहीं लड़ने वाला।
तो क्या ये आपका दोस्ताना निभा रहे हैं आप?
दोस्ताना मैं ही निभा रहा हूँ और दोस्ताना उसने भी निभाने को होना था। 2014 में यही परिस्थिति हो गई थी। 2019 में उसको उम्मीदवारी मिली थी, हम लड़ रहे थे साथ में, मैं उसके साथ में था। जब उसने कबूल किया था कि 2024 में मैं लड़ूंगा, अब वो पार्टी बदल लिया, एकनाथ शिंदे के गढ़ में गया हुआ है, उधर से उसको उम्मीदवारी मिली हुई है। फिर 2014 की परिस्थिति इधर हो नहीं है शहर के अंदर करके मैंने माघार लिया है।
असल में किशन चंद तनवानी 2014 के इलेक्शन की बात कर रहे हैं। 2014 के चुनाव में भी प्रदीप जायसवाल और किशन तनवानी आमने सामने थे। इसका फायदा ओवैसी की पार्टी को मिला और एआईएमआईएम के इम्तियाज जलील चुनाव जीत गए। इस बार एआईएमआईएम ने नासिर सिद्दीकी को मैदान में उतारा है, इसीलिए तनवानी ने कहा कि वो 2014 का रिपीट नहीं करना चाहते। लेकिन सवाल यह कि उम्मीदवार तो पहले घोषित हो चुके थे। आज नॉमिनेशन के वक्त टाइम खत्म होने के बाद एक दिन पहले ही किशन चंद तनवानी को दोस्ती क्यों याद आई? हिंदू वोटों की फिक्र आज ही क्यों हुई? हकीकत है कि किशन चंद तनवानी का फैसला सियासी है और उद्धव को झटका देने के लिए लिया गया है।
महाराष्ट्र के चुनाव में आज जो नॉमिनेशन फ़ाइल हुए, उसमें आपने देखा परिवारों के झगड़ों की बड़ी इंटरेस्टिंग तस्वीर सामने आई है। जिन अजीत पवार को sharad pawar ने बारामती में चुनाव जिताए, राजनीति सिखाई, अपना उत्तराधिकारी बनाया, अब sharad pawar उन्हीं अजीत दादा को अपने ग्रैंडसन से हरवाना चाहते हैं। वो बताना चाहते हैं कि पवार परिवार का असली दादा कौन है। जिन एकनाथ शिंदे को ठाणे में आनंद दीघे ने अपना उत्तराधिकारी बनाया, उन्हीं आनंद दीघे के भतीजे शिंदे को उत्तराधिकार की चुनौती दे रहे हैं। जो राज ठाकरे अपने आप को बाला साहब ठाकरे का उत्तराधिकारी मान बैठे थे, उनका बेटा चुनाव के मैदान में है और बड़े भाई उद्धव भतीजे को पटकने की फिराक में है। राज ठाकरे ने भी भतीजे आदित्य ठाकरे के खिलाफ उम्मीदवार खड़ा कर दिया है। तो यहां दोनों कॉन्स्टिट्यूंसीज में भाई भाई की लड़ाई देखने को मिलेगी। बाबा सिद्दीकी के बेटे जिशान को अपने पिता की विरासत और उनके प्रति सिंपैथी का फायदा मिलेगा। सना मलिक के लिए अपने पिता के केसेस मुसीबत पेश कर सकते हैं। अनिल देशमुख अपने खिलाफ केसेस की दुहाई देकर अपने बेटे के लिए वोट मांग रहे हैं। महाराष्ट्र की राजनीति में बेटा बेटी, भतीजा भतीजी, पोता पोती सब मैदान में है और ये दोनों तरफ से है। इसलिए शायद इस बार के चुनाव में राजनीति में परिवारवाद की बात कम से कम महाराष्ट्र में कोई नहीं करेगा। परिवार का टकराव झारखंड के चुनाव में भी हावी है। गिरिडीह की रैली में आज शिवराज सिंह चौहान ने हेमंत सोरेन की भाभी और जामताड़ा सीट से बीजेपी के उम्मीदवार सीता सोरेन के अपमान का मुद्दा उठाया और हेमंत सोरेन पर तगड़ा अटैक किया। शिवराज ने कहा, माता सीता का अपमान करने के कारण रावण की सोने की लंका जलकर खाक हो गई, रावण का पूरा वंश नष्ट हो गया। अब झारखंड में इंडिया अलायंस की तरफ से सीता सोरेन का अपमान हुआ है, इसलिए जनता हेमंत सोरेन की लंका को जलाकर खाक कर देगी।
ये rahul gandhi कहते हैं मोहब्बत की दुकान चलाता हूं, मोहब्बत की दुकान, और झारखंड में उसकी मोहब्बत की दुकान चला रहे हैं इरफान इंसार अंसारी। ये मोहब्बत की दुकान चलाएगा? ये नफरत का सौदागर, ये रोज मां और बहन बेटी का अपमान करने वाला। अभी हमारी बहन श्रीमती सीता सोरेन जी, उनके बारे में क्या कहा इसने? उनके बारे में जो शब्द कहे मैं कह नहीं सकता सभा में मौत से। कौन है श्रीमती सीता सोरेन? शिबू सोरेन जी की बहू।
स्वर्गीय दुर्गा सोरेन जी की धर्मपत्नी और यहाँ के मुख्यमंत्री की आदरणीय भाभी लगती है। भाभी को हमारे यहाँ माँ का दर्जा दिया जाता है। इरफान अंसारी अपमान करता है, बहन सीता का अपमान होता है और उनका देवर मुख्यमंत्री मुंह में दही जमाए बैठा, एक शब्द मुंह से नहीं निकलता, चुल्लू भर पानी में डूब के मर जाओ हेमंत सोरेन। लेकिन याद रखो, इरफान अंसारी और हेमंत सोरेन, बहन द्रौपदी के अपमान पर महाभारत हो गया था और कौरवों का वंश सहित विनाश कर दिया गया था। एक सीता माता के अपमान पर रावण का वंश सहित खात्मा हो गया था। सीता का अपमान, मां सीता का अपमान करने वालों का क्या हुआ, ये सारी दुनिया जानती है। और इसे मैं आज कह रहा हूं, बहन बेटियों का अपमान करने वाले जेएमएम और कांग्रेस की लंका, पाप की लंका को जला के भाजपा की कार्यकर्ता राख कर देंगे, छोड़ेंगे नहीं इस चुनाव।
शिवराज सिंह चौहान के बाद हिमंता बिस्व शर्मा ने भी यही इशू उठाया। हिमंता दुमका सीट पर बीजेपी के चार उम्मीदवारों के समर्थन में एक इलेक्शन रैली करने पहुंचे थे। हिमंता बिस्व शर्मा ने कहा, चुनावी सभाओं में हेमंत सोरेन अपनी वाइफ कल्पना की तारीफ करते हैं, लेकिन उनकी भाभी सीता सोरेन का अपमान हुआ, उसे लेकर न हेमंत सोरेन ने मुंह खोला न कल्पना सोरेन ने कुछ कहा। हिमंता ने कहा कि हेमंत सोरेन भले ही कुछ न कहें, लेकिन इरफान अंसारी जैसे लोगों को कैसे ठीक करना है ये बीजेपी को पता है।
ये हेमंत सोरेन जी का सरकार क्या है, बंटी बबलू का सरकार है। ये क्या करते हैं, एक कल्पना मैडम है, बोलता है हेमंत जी से सबसे अच्छा मुख्यमंत्री कोई नहीं है। फिर हेमंत सोरेन जी बोलते हैं कल्पना जी से अच्छा और कोई नहीं है। एक दूसरे के लिए आप लोगों का सिनेमा अपना घर में रखो, लेकिन आपका घर का बड़ा बहू जब सीता सोरेन का अपमान होते हैं उसका बारे में भी आप कुछ बोलो, ये हमारा अपेक्षा होते हैं। क्या सीता सोरेन आदिवासी नहीं है? जब एक आदिवासी महिलाओं का ऊपर इतना अभद्र शब्द का व्यवहार होते हैं, तब कम से कम हेमंत सोरेन जी इरफान अंसारी को मिनिस्ट्री से निकाल देना चाहिए कि नहीं चाहिए? आप लोग बोलिए। कल्पना सोरेन दिन रात माइक लेके बात बोलते जाते हैं, क्यों? आपका शक्ति नहीं है इरफान को खींच के जेल में डाल देने का कि मेरा भाभी का आप अपमान कर रहा है।
असल में कांग्रेस के नेता और झारखंड सरकार में मंत्री इरफान अंसारी ने सीता सोरेन को रिजेक्टेड माल कहा था। बीजेपी ने झारखंड में उनके इस बयान को आदिवासी महिलाओं के अपमान का बड़ा इशू बना दिया, इसलिए अब इरफान अंसारी डिफेंसिव पर हैं। आज इरफान अंसारी ने कहा, अब उन्हें सीता सोरेन की बात करने से ही डर लग रहा है, कहीं बीजेपी फिर उनके बयान को काट छाट कर न दिखा दे।
मैं उनका नाम आप मत लीजिए, डर लगता है कहीं फिर क्रॉप करेगा ये लोग, कुछ ठिकाना नहीं। मैं नाम नहीं लूंगा उनका। मैं अपने काम पर ध्यान दिया हूँ, काम पे फोकस कर रहा हूँ। जो चुनाव लड़ रही है उनसे आप जाके पूछिए जामा में आपने क्या किया, ठीक है। जामताड़ा में तो कुछ किए नहीं। आप सोच रहे हैं कि जो उल्टा पुल्टा लगा के यहाँ की जनता को दिग्भ्रमित करके वोट देगा, एक भी जनता वोट नहीं देगा। माँ चंचला माफ नहीं करेगी। जिस क्लिप के बारे में आपने जिक्र किया, लोग देख लिया, लोगों को यकीन है। मैं नहीं बोल सकता, मैं संस्कारी हूं, मैं मैं पढ़ा लिखा हूं, एमबीबीएस डॉक्टर हूं मैं। लालछन लगा देने से विश्वास कर लेगा कोई क्या? ये जामताड़ा है, जामताड़ा।
आदिवासी समाज में महिलाओं के सम्मान को सर्वोपरि रखा जाता है। इरफान अंसारी भी इस बात को समझते हैं, इसलिए वो बचने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन बीजेपी ने उनके बयान को आदिवासी महिलाओं के अपमान के साथ-साथ झारखंड की डेमोग्राफी के बदलाव से जोड़ दिया। आज झारखंड पुलिस की स्पेशल ब्रांच की 2023 की एक चिट्ठी सामने आई, जिसमें कहा गया कि झारखंड में बांग्लादेशी घुसपैठियों को बसाया जा रहा है, उनके आधार कार्ड बनाए जा रहे हैं। इस चिट्ठी को बीजेपी के नेताओं ने हेमंत सोरेन की सरकार की तुष्टीकरण का सबूत बताया। हिमंता बिस्वा शर्मा ने कहा, बांग्लादेशी घुसपैठिए आदिवासी बहन बेटियों की इज्जत और उनकी जमीन लूट रहे हैं और हेमंत सोरेन की सरकार घुसपैठियों को वोट के चक्कर में पनाह दे रही है। हिमंता ने कहा, जिस तरह हनुमान जी ने लंका में आग लगाई थी, उसी तरह वो भी बांग्लादेशी घुसपैठियों के खिलाफ आग लगा रहे हैं। बीजेपी की सरकार बनेगी तो सबसे पहले बांग्लादेशियों को झारखंड से भगा दिया जाएगा।
आग तो लगाता हूं घुसपैठियों का खिलाफ। हनुमान ने भी आग लगाया था ना लंका में, तो घुसपैठियों का खिलाफ हमें आग लगाना है, झारखंड को स्वर्ण भूमि बनाना है। घुसपैठियों का परिवार में आग लगेगा और झारखंड स्वर्ण भूमि बनेगा। आज आपने झारखंड सरकार का एसबी का नोट नहीं देखा है कि मदरसा में बुलाया जाता है, आधार कार्ड बना के दे, दिया जाता है। झारखंड में संथाल परगने में आदिवासी संख्या कम हो रहा है, मुसलमान संख्या बढ़ रहा है। हर मुसलमान घुसपैठी नहीं है, लेकिन हमारे यहाँ में हर पाँच साल में मुसलमान का संख्या कैसे बढ़ रहा है? एक परिवार क्या दस बारह बच्चा जन्म दे रहा है, बीस बच्चा जन्म दे रहा है?
अगर कोई लोग इतना बच्चा जन्म नहीं दे रहा है तो जरूर बाहर से लोग आ रहा है, ये तो सिंपल मैथमेटिक्स है। अरे हेमंत सोरेन प्रेशर कल दे रहा है, उनका सरकार संरक्षण दे रहा है, उसमें बोलने में क्या शंका है?
सरकार आएगी तो क्या एक्शन होगा?
कानून का रास्ता में वो लोगों को भगा भगा दूंगा पूरा, पहले मुर्शिदाबाद फिर सीधा।
असल में घुसपैठियों को बसाए जाने के प्रूफ निशिकांत दुबे ने दिए। निशिकांत दुबे झारखंड से पार्लियामेंट के मेंबर हैं। उन्होंने एक चिट्ठी जारी की जिससे एक बड़ा इशू बन गया। इसके बाद शिवराज सिंह चौहान ने एक चुनावी रैली में कहा, झारखंड में बांग्लादेशी घुसपैठिए आदिवासियों की जमीन लूट रहे हैं, बेटियों की इज्जत से खिलवाड़ कर रहे हैं, उनसे जबरन शादी कर रहे हैं। अब आदिवासी समाज इसे बर्दाश्त नहीं करेगा।
झारखंड में बेटियां सुरक्षित नहीं है, घुसपैठिए आ रहे हैं। ये सरकार घुसपैठिए लेके आ रही है, वोटर लिस्ट पर उनके नाम लिखवाती है, उनके आधार कार्ड बनवाती है, क्योंकि इनके वोट बैंक है, वो वोट बैंक, वोट दे दो चाहे जो करो। हमारी आदिवासी बेटियों को भ्रम में डाल उनसे विवाह किया जाता है, उनके नाम पर जमीनें खरीदी जाती है और पंचायतों पर कब्जा किया जाता है। ये झारखंड वालों, ये चुनाव केवल चुनाव नहीं है, किसी को सत्ता के स्वर्ण सिंहासन पर बैठाने का चुनाव नहीं है, ये धार झारखंड की धरती को बचाने का चुनाव है मेरे बहनों। संथाल परगना में आदिवासियों की आबादी थी 44%, अब रह गई 28%। कौन आके बस गया? कब तक सोते रहोगे? याद रखना, ये बेईमान सरकार आई तो 5 साल में झारखंड को पूरी तरह से तबाह और बर्बाद कर देगी। चील और कौवों की तरह नोच नोच के झारखंड को खा रहे हैं ये कांग्रेस और जेएमएम वाले।
बीजेपी के तमाम बड़े नेताओं ने जब बांग्लादेशी घुसपैठियों का मुद्दा जोर शोर से उठाया तो मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने उसका जवाब दिया। हेमंत सोरेन और तेजस्वी यादव ने आज गोड्डा में एक ज्वाइंट रैली की। इसी रैली में हेमंत सोरेन ने कहा, बीजेपी के तमाम नेता झारखंड में घूम घूम कर घुसपैठिया घुसपैठिया कर रहे हैं, लेकिन ये नहीं बता रहे कि मोदी सरकार ने बांग्लादेश की पूर्व प्रधानमंत्री को अपने देश में शरण क्यों दी।
हमारे अल्पसंख्यक भाइयों को किस तरीके से हमारे विपक्ष के लोग या घुसपैठिए घुसपैठिए की बात करते हैं, मैं उनको कहना चाहता हूं, जाके पूछ लीजिए आप अपने प्रधानमंत्री से, जब ये देश में प्रधानमंत्री का शपथ ग्रहण कर रहे थे तो वही संविधान, ये भारत का संविधान है, इसी को माथा में पटक पटक करके संविधान के तहत देश को चलाने का संकल्प ले रहे थे। आज हिंदू मुस्लिम घुसपैठिए की बात करते हैं। मैं पूछना चाहता हूं, किस हैसियत से, कहीं ऐसा तो नहीं बांग्लादेश और भाजपा में कोई अंदर से गठबंधन चल रहा हो और वहां के पूर्व प्रधानमंत्री को किस हैसियत से अयोध्या में आप लोगों ने उतरने का परमिशन दिया और यहाँ पर संरक्षण दे रखा है? ये कौन कर रहा है? ये क्या है? महागठबंधन की सरकार कर रही है, ये भारतीय जनता पार्टी के लोग करते हैं।
हेमंत सोरेन कुछ भी कहे, निशिकांत दुबे ने आज जो चिट्ठी जारी की उसने एक बड़ा इशू खड़ा कर दिया। और यह बात सही है कि झारखंड में कई ऐसी घटनाएं सामने आई हैं जहां किसी मुस्लिम युवक ने अपनी पहचान छुपाकर अपने आप को हिंदू बताकर आदिवासी लड़की से शादी की। किसी ने इसे लव जिहाद का नाम दिया, किसी ने धर्मांतरण का, पर ऐसी घटनाओं का असर समाज में दिखाई दे रहा है। दूसरी प्रॉब्लम कई आदिवासी इलाकों में बांग्लादेशी घुसपैठियों की मौजूदगी से है। क्योंकि आदिवासी इलाकों में लोग रोज रोज इस चुनौती का सामना करते हैं, इसीलिए बीजेपी इसे चुनाव में बड़ा इशू बनाने में कामयाब हुई है। जेएमएम और कांग्रेस के नेता इस प्रॉब्लम को जानते हैं, समझते हैं, लेकिन उनकी दिक्कत है कि वो उस बारे में कुछ बोल नहीं सकते, क्योंकि मुस्लिम उनका वोट बैंक है। चुनाव के मैदान में इस खामोशी का नुकसान उन्हें हो सकता है। अब बात करते हैं उत्तर प्रदेश की। आज यूपी में कस्टोडियल डेथ के मुद्दे पर सियासत हुई। असल में शनिवार को लखनऊ की चिनहट थाने में मोहित पांडे नाम के युवक की संदिग्ध मौत हो गई थी। मोहित पांडे के परिवार का इल्जाम है कि आपसी विवाद के बाद पुलिस ने मोहित को पकड़ लिया। थाने में मोहित को बुरी तरह पीटा गया, इसकी वजह से उनकी जान चली गई। परिवार वालों ने इंसाफ की मांग को लेकर प्रोटेस्ट किया, सड़क जाम कर दी और इसके बाद आज अखिलेश यादव ने समाजवादी पार्टी के नेताओं को मोहित के परिवार वालों से मिलने के लिए भेजा। फिर अखिलेश ने ट्विटर पर लिखा, दिवाली पर जिन्होंने किसी के घर का चिराग बुझाया है, उम्मीद है वो झूठ के दिए नहीं जलाएंगे। झूठी रोशनी से अपने शासनकाल को का घोर काला अंधकार मिटाने की कोशिश नहीं करेंगे। अखिलेश ने लिखा, जनता पूछ रही है जिसकी हिरासत में मौत हुई है, क्या उस पर बुलडोजर चलेगा? हालांकि इस दौरान चिनहट थाने के इंचार्ज अश्विनी चतुर्वेदी समेत थाने के तीन पुलिस वालों को सस्पेंड कर दिया गया है, उनके खिलाफ केस भी दर्ज किया गया है। और फिर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ खुद मोहित पांडे के परिवार वालों से मिले, मामले की जांच के आदेश दिए। मुख्यमंत्री से मिलने के बाद मोहित की मां ने कहा वो योगी जी के आश्वासन से संतुष्ट हैं।
कहा मदद करेंगे? मदद करेंगे, मकान देंगे, दस लाख रुपया देंगे, बच्चन फीस भरेंगे और कुछ धंधा करवाएँगे, ये बोला है मन वो सब मालूम उनको, हम कहे पर हमको सब मालूम है। वो पहले ही बोल दिए हमको सब मालूम है, सबको मालूम है। जब मीडिया पर चल रहा सबको मालूम है, कोई का नहीं मालूम। दोबारे ऐसे आया रहा है, वो मेरा माल ढुआवत रहा है, वहीं से थोड़ी बहुत लड़ाई वड़ाई हुई, थाने ले गए, बस वहीं से ख़त्म हो गया। है नहीं।
तो क्या लग रहा है आप लोग को कि पुलिस ने इतना मारा कि?
अब पता नहीं, अब जब वहाँ अंदर गए नहीं तो क्या बताएं, मारा है कि क्या करा है, कैसे गए, जब हैं नहीं समय पर तो क्या जाने कैसे दम थाने हम टूट गए।
दम वहीं टूटी है। दम वहीं टूटी है, पानी मांग रहे थे, पानी नहीं दिए, वहीं दम टूट गई। बंद कर दिया अंदर।
पुलिस कस्टडी में व्यापारी की मौत दुखदाई है और ये मसला गंभीर है। विरोधी दलों ने इसको लेकर दो तरह की बातें कही हैं। एक तो ये कि यूपी में पुलिस को बहुत ज़्यादा पावर दे दी गई है और पुलिस अधिकारी बेलगाम हो गए हैं। दूसरी बात यह कही गई कि योगी के शासन में ब्राह्मणों के खिलाफ पुलिस ने एक्शन लिया है। मुझे लगता है कि पहली बात तो सही हो सकती है, हो सकता है कई पुलिस अधिकारी अपनी ताकत का बेजा इस्तेमाल कर रहे हों, लेकिन दूसरी बात सिर्फ वोटों की राजनीति के लिहाज से कही गई है, इसलिए उस पर ज़्यादा तवज्जो नहीं देनी चाहिए। अगर पुलिस बेलगाम है तो उस पर नकेल कसने का काम योगी आदित्यनाथ को करना चाहिए। अच्छी बात है कि योगी की सरकार ने पुलिस कस्टडी में डेथ पर पर्दा डालने की कोशिश नहीं की, इसकी जांच कराने के आदेश दिए और ये साफ-साफ कहा इस मामले में किसी को बख्शा नहीं जाएगा। आज जम्मू के अखनूर में सेना के काफिले पर हमला करने वाले एक आतंकवादी को कुछ ही घंटों के भीतर मार गिराया गया। दहशतगर्दों ने भारत पाकिस्तान सीमा से सिर्फ दो किलोमीटर दूर सुंदरबनी के आसान इलाके में घात लगाकर सेना की एक एम्बुलेंस पर फायरिंग की। एम्बुलेंस के साथ काफिले में शामिल दूसरी गाड़ियों में बैठे जवानों ने तुरंत काउंटर अटैक किया, जिसमें एक टेररिस्ट मारा गया, लेकिन दो आतंकवादी पास के जंगलों में भाग गए। इसके बाद आर्मी ने पूरे इलाके को घेर लिया है। हेलीकॉप्टर से इस इलाके पर नजर रखी जा रही है। एनएसजी कमांडोज फॉरेस्ट के पूरे इलाके में सर्च ऑपरेशन चला रहे हैं। क्योंकि इस इलाके में छोटे-छोटे कई नाले हैं, टफ टेरेन है, पास में ही इंटरनेशनल बॉर्डर है, इसलिए एहतियात के तौर पर सेना की बख्तरबंद गाड़ियां बीएमपी टू को भी तैनात किया गया है, ताकि अगर पाकिस्तान की तरफ से कोई हरकत होती है तो दुश्मन के दुस्साहस का करारा जवाब दिया जा सके।
जंगलों में सुरक्षा बलों और आतंकवादियों के बीच लगातार गोलीबारी चल रही है। एनकाउंटर के दौरान सेना का एक डॉग फैंटम शहीद हो गया। वो इस ऑपरेशन में मदद कर रहा था। सेना की तरफ से कहा गया कि आतंकवादियों की लोकेशन ट्रैक हो गई है। आर्मी पर हमला करने वाले टेररिस्ट कल सुबह का सूरज नहीं देख पाएंगे। मुंबई के बांद्रा टर्मिनस पर छठ पूजा के लिए जाने वाली मुसाफिरों के भगदड़ के बाद रेलवे ने कई कदम उठाए हैं। प्लेटफॉर्म पर आरपीएफ की तैनाती बढ़ा दी गई है। स्पेशल ट्रेन की संख्या और बढ़ाई गई है। जनरल कोचेज में भी संख्या में बढ़ोतरी की गई है। लेकिन दिवाली और छठ के लिए उत्साह इतना ज़्यादा है, रश इतना अधिक है कि सारे इंतजामात नाकाफ़ी साबित हो रहे हैं। आज रेल मंत्रालय ने बताया कि दिवाली और छठ पूजा के मौके पर इस बार 7000 स्पेशल ट्रेन चलाई गई हैं, जो पिछले साल के मुकाबले ढाई हजार ज्यादा है। नॉर्दर्न रेलवे ने 3000 से ज्यादा स्पेशल ट्रेन चलाने का ऐलान किया है। 1,70,000 से ज्यादा बर्थ का इंतजाम किया गया है, लेकिन सारे प्रबंध कम पड़ गए हैं। आज भी मुंबई के लोकमान्य तिलक टर्मिनस पर जबरदस्त भीड़ दिखाई दी। आज भी जब ट्रेन के गेट पर भीड़ बढ़ी तो कई लोग ट्रेन की इमरजेंसी एग्जिट वाली खिड़की से अंदर घुसने की कोशिश करते हुए दिखाई दिए। हालांकि कल की घटना के बाद आज मुंबई के प्लेटफॉर्म पर रेलवे पुलिस की तैनाती बढ़ाई गई है। इसके अलावा प्लेटफॉर्म टिकट्स की बिक्री पर 8 नवंबर तक के लिए टेम्परेरी रोक भी लगाई गई है ताकि प्लेटफॉर्म पर ज़्यादा भीड़ ना हो, सिर्फ यात्रा करने वाले पैसेंजर्स ही प्लेटफॉर्म पर पहुंचे। मुंबई की तरह दिल्ली में भी नई दिल्ली रेलवे स्टेशन, पुरानी Delhi railway station, Hazrat Nizamuddin station, Anand Vihar station और गाजियाबाद रेलवे स्टेशन पर भी प्लेटफॉर्म टिकट्स की बिक्री पर 7 नवंबर तक के लिए रोक लगाई गई है। लेकिन दिल्ली के तमाम स्टेशन पर इसका कोई असर दिखाई नहीं दिया। 7000 ट्रेन का इंतजाम करना कोई आसान बात नहीं है, लेकिन लगता है कि सरकार को इस बात का अंदाजा नहीं था कि मुसाफिरों की संख्या इतनी ज्यादा हो जाएगी।